नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ANTI CRIME NEWS में। आज हम चिनकाह में आए हैं और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है गाड़ी के सरपंच केवल श्री केवल सिंह जी। हम इस टूरिस्ट के मुद्दे पर बात करें, हालांकि जहाँ पे टूरिस्ट जो बढ़ चढ़ के आ रहा था तो कुछ कारणों के कारण जो एन एच पी सी है उन्होंने यहाँ पे टूरिस्ट को बैन कर दिया है। आइए हम इनसे जानते हैं। सर, स्वागत है आपका।
शुक्रिया जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
सर, काफ़ी दिनों से हम देख रहे हैं जहाँ पे जो टूरिस्ट की तादाद है वो कम है, हालांकि ना ना के बराबर है। तो पहले पहले तो टूरिस्ट बहुत अच्छा चल रहा था, ऐसा क्या कारण रहा कि जो एन एच पी सी ने यहाँ पे टूरिस्ट को आना बैन कर दिया?
देखो मेरे अजीज़ के आ, पहले जो गवर्नमेंटें हुआ करती थी वो टूरिस्ट टूरिज़्म बढ़ाती थी हमेशा। जैसे पत्नीटॉप में भी कोई ज़माना होगा कि टूरिज़्म के अंडर हुआ, फिर गवर्नमेंट ने टूरिज़्म का एक डिपार्टमेंट बनाया, उसके अंडर किया, वहाँ पे होटल बने, वहाँ पे लोग आना शुरू हुए। ऐसे ही आपने देखा कि आपका माता वैष्णो में भी आज से पचास साल पहले ऐसे हुआ होगा। आपका शिवखोड़ी में आपने देखा, ये तो हमें याद है शिवखोड़ी में, मुझे याद है कि शिवखोड़ी में डेरे आते थे, कहते थे आज सात जहाँ आठ डेरे आए। इसी तरह ये चिनका का एरिया जो मैंने 2003 से, आपने अगर पूछा मुझे तो अब मैं आ, अपनी जो कहानी है वो आपको बताऊंगा, क्योंकि हमें हमें दुख भी बहुत है, दुख भी बहुत है।
हाँ, खुल खुल कर रखे, खुल कर रखे, हाँ।
कहानी आपको बताऊंगा कि हमने इसको बड़ा आ, 2003 में मैं, मैंने ये शुरू किया था। मैं मान रहा हूँ कि जगह जहाँ पे एनएचपीसी की है और मालिक हम थे, मालिक हम थे इस जगह के। चार सौ रुपये कनाल हमारे से, हमारे दादाजी से, हमारे परदादा जी थे जहाँ के नंबरदार, मेरे दादाजी थे, मेरे फादर साहब आज नंबरदार हैं, मेरे बड़े भाई जहाँ के आज बीडीसी चेयरमैन है, मैं सरपंच हूँ। हमने इसको पूरा आपके मीडियम के माध्यम से, आपका मीडिया जम्मू से आया, आपका मीडिया रियासी से आया, आप लोग आए, आपने जहाँ इसको हाईलाइट किया और लोगों ने जब आज आपको पता है कि आज सोशल मीडिया का ज़माना है, लोगों ने आना शुरू किया। आके जब लोग जहाँ पे आए तो उनको बड़ा सुकून लगा कि अच्छी जगह है, प्लेन जगह है, दरिया का किनारा है, ठंडी हवाएं, पेड़ अच्छे खासे, अच्छे खूबसूरत पेड़ हैं, तो काफ़ी लोग जहाँ पे आना शुरू कर दिया। मैं कहता हूँ, वही कहते हैं ना, टूरिस्ट तो जहाँ पे आया मगर कई लोगों को जहाँ पे पची नहीं, कई लोगों ने, कई लोग चाहते नहीं कि जहाँ की डेवलपमेंट हो। मैं आपको ये बताऊंगा कि जहाँ का, मैं सिर्फ जहाँ की बात नहीं करूँगा, कटरा से रणसू, रणसू से सियाड़ बाबा, सियाड़ बाबा से चिनका, चिनका से दुनिया का जो सबसे हाईएस्ट ब्रिज हो, जहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर कोड़ी में, वहाँ मुझे लगता है सत्तर परसेंट गाड़ियाँ जहाँ से वहाँ जा रही थी। और रास्ते में जितने भी लोग थे, चाहे किसी की चाय की दुकान थी, चाहे किसी की कोल्ड ड्रिंक की थी, चाहे किसी की मैगी की दुकान थी, चाहे किसी की चिप्स की दुकान थी, मुझे ये लोग कहते हैं कि हमने दस दस हज़ार रुपया सेल पर डे भी की। मैं ये कहता हूँ कि जहाँ पे भी आना लोगों का बड़ा ठीक रहा, फिर वो अरनास के एरिया से घूम के जाते थे, नल्लू के एरिया से घूम के जाते थे। ये यहाँ का माजरा है। अब मुझे बड़ा दुख होता है कि मैंने पहले जैसे आपको बताया कि गवर्नमेंटें बनाती थी, आज हमने बनाया, मगर हमारा लोगों का बना हुआ, हमारा बना हुआ इन्होंने बंद करने की कोशिश की। आज भी कुछ यहाँ के लोग हैं, मैं अब मुझे बात मैं कहता हूँ करनी चाहिए, यहाँ के अगर कोई मजिस्ट्रेट साहब हैं वो भी जहाँ पे गलत रिपोर्टें जहाँ से देते हैं, गल, गलत एप्लीकेशन जहाँ से भेजते हैं कि नहीं जी वहाँ पे डूब के लोग मर जाएंगे। मैं जैसे आज माइनिंग पे जहाँ पे बात हुई, मैं ये नहीं कहता कि माइनिंग बंद हो, मगर माइनिंग की गाड़ियाँ दो दो सौ दरिया के किनारे खड़ी हैं, वो नहीं डूब रही हैं। कोई लोग अगर टूरिस्ट जहाँ पे आ रहा है वो डूब के मर जाएगा, ये मेरा कहना है। बिल्कुल मैं गवर्नर साहब से भी हम मिलेंगे, मैं सोच रहे हैं हम टाइम लें, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब जो बैठे हैं, अगर आपका ये चैनल वो भी कहीं देखें तो गवर्नर साहब लोगों के हित की बात करो। नौजवान जो हमारा बेरोज़गार है, नौजवान जो आज हमारा नशे की तरफ दौड़ रहा है, अगर जहाँ टूरिस्ट आ जाए, दुनिया का सबसे हाईएस्ट ब्रिज वहाँ पे टूरिस्ट आ जाए, आपका सियाड़ बाबा में टूरिस्ट आ जाए, तो मुझे लगता है जहाँ पे कोई नौजवान बैलेंस रहेगा, सारा रोज़गार कमाएगा और मुझे लगता है ठीक ठाक रहेगा। और नशे की जो हमारी आज का दिन आप देख रहे हैं कि नौजवान जो है वो नशे की तरफ ज़्यादा जा रहा है। हमारा ये कहना था कि नौजवान को सही रास्ते पे लगाएं और उनको बचाएं और उनका घर बने और नौजवान आगे आए और हमारा हिंदुस्तान फले फूले। गवर्नमेंट तो कहती है हिंदुस्तान को आगे ले जाना है, अगर वो हिंदुस्तान को आगे ले जाएंगे, नौजवान नहीं रहेगा, नौजवान मर जाएगा, लोग मर जाएंगे, भूखे मर जाएंगे, फिर किस हिंदुस्तान को आपने आगे ले जाना है? हमारा तो बिल्कुल मैं कहता हूँ मर मिट जाएंगे। हमने बिल्कुल टूरिस्ट दोबारा जहाँ पे लाना है। और यहाँ से पंजी माल का एरिया, आप अभी छोटे हो, आप वहाँ पे गए नहीं, पत्नीटॉप से पंजी माल का एरिया बेस्ट है आपका।
जहाँ तक टूरिस्ट का यहाँ पे मामला है, ये टूरिस्ट यहाँ पे होना बहुत ही ज़रूरी है। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि रियासी का एक ऐसा ज़िला है जो टूरिस्ट के मामले में सबसे आगे है।
हालांकि सर, हमने जब ये नोटिस करा था, जब यहाँ पे टूरिस्ट आ रहा था, उसके आसपास के जैसा अरनास इलाका हो गया, कंथान हो गया, हालांकि उनकी दुकानों में सेल है वो जो बढ़ी थी, रेवेन्यू वो जनरेट हो रहा था धीरे धीरे, लेकिन अब वो रेवेन्यू जो जैसे का था पहले का वैसे आ गया है।
जैसे माइनिंग के मामले में ये कुछ लोग आगे पीछे जा कर के बातें कर रहे हैं, ये मामला भी सेम उसी के साथ जुड़ा हुआ है। इस पे मेरा ये कहना है कि इसको जल्दी से जल्दी चलाना चाहिए। एनएचपीसी की तरफ से या टूरिस्ट की टूरिज़्म डिपार्टमेंट की तरफ से अगर कोई कमी है, कोई इसमें कोई फ़र्क है तो उसको जल्द अज़ जल्द पूरा करके ये जो टूरिज़्म का सेक्टर हमारा है ये बड़ा ज़रूरी खुलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पूरी दुनिया घूमने के लिए आती है। मैंने पहले भी कहा कि सलाल प्रोजेक्ट का एरिया जो है पूरे हिंदुस्तान के अंदर माना हुआ है। हमारा कोड़ी का रेलवे ब्रिज जो है पूरी दुनिया का सबसे बड़ा ब्रिज है। उनको देखने के लिए अगर लोग आएंगे तो यहाँ भी दस मिनट बैठ करके वो लुत्फ़ ले सकते हैं, कुदरत के नज़ारे ले सकते हैं। ये ज़रूरी है। अगर कोई पेपर वर्क में कोई कमी है इसमें तो ये एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश रहेगी कि उसको पूरा करके ये अपने रोज़गार के मौके हमारे नौजवानों के लिए होते हैं, ये खोलना चाहिए।
देखिए, बड़ा अच्छा खूबसूरत एरिया है ये, जो यहाँ टूरिज़्म जो बिलोंग करता है, अच्छा एरिया है, क्योंकि यहाँ पे बहुत प्यारी जगह है। यहाँ पे चनका हो गया, जैसे हमारे पंजीमाल हो गया, जैसे हमारे जिज टॉप हो गया, ये बड़े खूबसूरत एरिया है। तो यहाँ पे बंद जो एन एच पी सी ने किया, ये गलत किया इन्होंने, बंद नहीं करना चाहिए इन्होंने, ये टूरिज़्म चलना चाहिए था। लेकिन हम आज मैं चाहता हूँ कि अब गवर्नमेंट ने ये टूरिज़्म की तरफ नज़र रखना चाहिए, यहाँ पे टूरिज़्म जो है लगना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से। यहाँ पे चनका की मैं बात करूँ, उसके बाद मैं जिज टॉप की बात करूँ, पंजी माल की बात करूँ, बड़े बड़े खूबसूरत एरिया है। टूरिज़्म यहाँ सख्त ज़रूरत है और मेरी ये गुजारिश भी है कि यहाँ खुलने चाहिए। ये दो तीन पॉइंट मैंने बताए, यहाँ पे जो है टूरिज़्म चलना चाहिए।
<clears throat> ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है। मैं कौन हूँ? ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल चेयरपर्सन। मेरा काम है ब्लॉक की, अपने ब्लॉक की डेवलपमेंट करवाना, ना कि उसको तहस नहस करना। मुझे बड़ा अफसोस आता है जो चीफ इंजीनियर हमारा एनएचपीसी का है, ये हमारी ज़मीनें हैं, हमारा ही सब कुछ है। माना कि उन्होंने उस वक्त सस्ते दामों पर ले ली है। ये नहीं चाहता है कि भाई किसी बंदे को रोज़गार मिले। आप देख रहे हो जहाँ पर कितने टूरिस्ट, हज़ारों की तादाद में टूरिस्ट आए थे। ये अच्छी, इस वक्त हम धूप में खड़े हैं, ठंडी हवा चल रही है, दरिया की ठंडी हवा आ रही है, जैसे एक किस्म का एसी लगा होता है। लेकिन दुर दुर्भाग्यपूर्ण इस बंदे ने, जो चीफ इंजीनियर है, इसने पता नहीं क्या शरारत है इस इलाके से उसने बंद करवा दी है, जहाँ बोर्ड लगा दिए कि भाई जहाँ एक लड़का डूब गया। जब भी हमारी ये रोड, कितनी रोड्स बनी हैं, रोज़ाना किसी रोड, किसी ना किसी रोड पर कोई ना कोई हादसा हो जाता है, सैकड़ों के हिसाब से बंदे मर जाते हैं। रियासी से अरनास रोड में सैकड़ों के हिसाब से साल में बंदे मर जाते हैं। तो वो रोड भी बंद कर देनी चाहिए, क्योंकि वहाँ भी बंदे मरते हैं। ऐसे एक बंदा बेचारा ऐसे डूब कर मर गया। वो लड़का हमारा ही था, बहुत अच्छा लड़का था, वो किसी दूसरे लड़के के बचाने के चक्कर में खुद के डूब गया। तो अब ये जहाँ टूरिस्ट बंद बंद होने चाहिए। अब भाखड़ा डैम में लोग जाते हैं, वहाँ उन्होंने टूरिस्ट का वो बड़ा झील है पीछे, वहाँ कितने लोग मरे मारे जाते हैं, तो वो उधर तो नहीं कोई टूरिस्ट वालों ने बंद किया। अब हमारी एडमिनिस्ट्रेशन से ऊपर हाई लेवल पर मीटिंग हुई, पहले तो डीसी साहब से भी हुई, उन्होंने हमें श्योरिटी दी है कि जल्दी से जल्दी आपका टूरिस्ट आना शुरू हो जाएगा इधर। पहले भाई हम इनको तरीके से समझाते हैं, नहीं अगर ये समझे तो फिर कोई दूसरा रास्ता अख्तियार कर। हमारे डीसी साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, उन्होंने हमें श्योरिटी दी है कि भाई हम किसी तरीके से इसको बहाल कर देंगे। बहुत हमें यकीन दहानी दी है उन्होंने, तो हमें पूरा यकीन है कि डीसी साहब इस मसले को सॉल्व कर देंगे और जल्दी से जल्दी दोबारा टूरिस्ट आना शुरू हो जाएगा।